I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love, love, love.
So guys जैसा कि आप लोगों ने देखा, आज हम आपको यही वीडियो का ट्यूटोरियल देने वाले हैं। तो ऐसी वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इजी है और काफ़ी यूनिक वीडियो, तो ये ऐसी वीडियो वायरल होती है। तो चलो आपको ज़्यादा बोर नहीं करते हैं, सिंपल आपको बताते हैं कि ऐसी वीडियो बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। तो गाइज़ इसमें आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, चार चीज़ों की। एक तो काइन मास्टर, तो उसको हम साइड ही कर देते हैं, वो तो पड़ेगी, उससे हम एडिट करेंगे। दूसरा एक बादल की फ़ोटो, तीसरा एक बादल वाले दिल की मतलब फ़ोटो, जो दिल दिल से बादल बना होता है वो फ़ोटो, और एक अपने नाम की फ़ोटो। तो कैसे डाउनलोड करनी है? नहीं, आपको डिस्क्रिप्शन से नहीं डाउनलोड करनी है, मैं आपको बताता हूँ तरीका। गाइस आप गूगल पर जाओ और लिखो क्लाउड पीएनजी, तो आपको क्लाउड बादल वाली फ़ोटो मिल जाएगी। फिर आप लिखना हार्ट क्लाउड पीएनजी, तो आपको दिल वाली फ़ोटो मिल जाएगी। फिर आप लिखना जो भी आपका लेटर होगा, जैसे मेरा एम है तो मैंने लिखा था एम लेटर क्लाउड पीएनजी, तो मुझे एम लेटर वाली क्लाउड पीएनजी मिल गई थी। अगर आपको पीएनजी नहीं मिलती तो आप उसके बैकग्राउंड को बैकग्राउंड इरेजर से हटाकर पीएनजी बना सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है गाइज, तो ये चीज़ें आपको डाउनलोड कर लेनी है। फिर आपको अपनी वीडियो शूट कर लेनी होगी। तो मैंने तो अपनी वीडियो अकेले ही शूट की थी क्योंकि मेरे पास कोई है नहीं कैमरा ऊपर करने के लिए। लेकिन जो एडिटिंग मैंने बताई है उसे बताया क्योंकि मैंने एक एक्स्ट्रा स्टेप ऐड कर दिया ऐसे नीचे करने का। तो चाहे आप कैमरा ऊपर करके ऐसे उसको नीचे करते या मैंने हाथ से ही कर दिया है, तो एडिटिंग सेम है। तो चलो गाइस चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको आगे के प्रोसेस बताते हैं। उससे पहले अगर आपको आता है वीडियो पसंद तो लाइक कर देना, ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ऑल पर सेट कर देना। तो चलो, तो गाइस सिंपल है, आपको अपने काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ क्लिक करके 9.16 वाला रेशियो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको आना है मीडिया में और आपको अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जो आपने शूट की थी। उसके बाद आपको अपनी दो वीडियो को दोनों उंगलियों से ऐसे बड़ा कर लेना है और यहाँ आगे आना है। और जब ये हाथ का इशारा करता है कुछ इस तरह से ये नीचे का, तो यहाँ आपको जाना है लेयर में, मीडिया में, और ये फ़ोटो जो मैंने आपको बताया कि आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से जाकर, तो ये फ़ोटो आप डाउनलोड कर ली कर ही लिए होंगे। तो ये फ़ोटो को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहीं पास आपको दिल वाला फ़ोटो मतलब हार्ट वाला, इस फ़ोटो को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ओके गाइज, तो ये दोनों फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद हमको जो काम करना है यहाँ पास, तो इसको छोटा करके हमको यहाँ ऊपर ऐसे रख देना है और इसको भी हम ऐसे ही ऊपर यहाँ रख देंगे। ओके गाइज, फिर हमको इसको एनिमेट करना होगा। तो लाइक हम यहाँ क्लिक करेंगे और चाबी वाले निशान पर जाएंगे और हल्का सा आगे आएंगे। जब हम हाथ लाकर नीचे रोक देते हैं ये, तो यहाँ हमको एक प्लस का निशान रख देना है और अपने क्लाउड वाले फ़ोटो को यहाँ नीचे ले आना है, कुछ इस तरह से आप नीचे ले आए। ओके गाइज, फिर ऐसे ही हमको सेम प्रोसेस दिल वाले फ़ोटो में करनी है। जैसे यहाँ हमने चाबी पर आया और यहाँ आया और जहाँ ये बादल रुक जाता है यहीं पर हमको प्लस का निशान रख देना है और दिल वाले फ़ोटो को भी नीचे ले आना है कुछ इस तरह से और यहाँ सेट कर देना है। ओके गाइज, अभी देखिए दिल वाला फ़ोटो ऊपर आ रहा है तो इसको हम बैक कर देते हैं। तो दिल वाले फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, यहाँ जाएंगे और इसको सेंड टू बैक कर देंगे। तो अब ये थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। तो गाइज इतना काम हमारा हो गया ये। तो हम ये लास्ट की जो ये फालतू की वीडियो है इसको थोड़ा सा कट कर देते हैं। तो ये हो गया हमारा इतना काम। तो देखिए अभी गाइस हमारा इतना काम यहाँ कंप्लीट हो गया है, ये इतना काम कंप्लीट हो गया हमारा। अब यहाँ ये जब हाथ ऐसे करता है ये, तो यहाँ हमको दिल वाले फ़ोटो को उधर भेजना होगा। तो दिल वाले फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, फिर से अगेन चाबी पर जाएंगे और एक डॉट रखेंगे, प्लस पर क्लिक करके और आगे जाएंगे और ये जब हाथ से हटाता है तो ये कुछ इस तरह से हम और आगे जाएंगे और इसको बस यहाँ ऐसे रख देंगे। तो अभी देखिए हमारी इतनी वीडियो कैसे एडिट हुई है, तो ये हो गई। हो गया गाइज। अब यहाँ हमको करना क्या है, जैसे ये नीचे आ जाता है बादल, तो यहाँ हमको अपना मतलब जो लेटर है हमारे नाम का वो लेटर ऐड करना है। तो वो भी आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने शुरू में आपको बताया ही। तो हम वो ऐड कर लेते हैं। तो ये रहा मेरा वो लेटर। तो और स्क्रीन हम स्क्रीन हम थोड़ी बड़ी कर लेते हैं क्योंकि यार बहुत छोटी स्क्रीन हो जाती है। तो इसको आप ऐड करके यहाँ कुछ इस तरह से छोटा करके रख लें और थोड़ा सा इसको टेढ़ा कर दें। ओके गाइज, तो ये हमारा जैसे हमने ये रख लिया। फिर हम इसको भी एनिमेट करेंगे। पहले इसका लास्ट का थोड़ा हिस्सा जो बचा है वो कट कर देते हैं और फिर हम इसको करते हैं एनिमेट। तो यहाँ चाबी पर जाएंगे और आगे जाएंगे और एक प्लस वाला डॉट रख देंगे और, और आगे जाएंगे। जब ये दिल खा सकता है उधर एनिमेट होता है तो यहीं पास हमको एक और डॉट रख देना है और एम को अपने नाम के लेटर को अपने हाथ से ऐसे कर देना है। ठीक है गाइज, तो अभी ये देखिए एम लेटर ऊपर आ रहा है, तो इसको हमको सेंड टू बैक करना होगा। तो स्क्रीन हम छोटी कर लेते हैं और अपने लेटर को सेंड टू बैक कर देते हैं यहाँ से। ओके गाइज, फिर देखिए यहाँ आपको वीडियो तो एडिट हो चुकी है पूरी तरह से। अब यहाँ से हम साउंड ऐड कर लेते हैं। तो साउंड हम चलिए ऐड कर लेते हैं और इसकी आइडियो को एक्सट्रैक्ट करके वीडियो को डिलीट कर देते हैं। तो अभी वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ, आप लोग देखो एक बार।
I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love.
So as you can see guys, हमारी वीडियो एडिट हो चुकी है। फिर सिंपल यहाँ शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी गैलरी में सेव कर लो। सो गाइस, जैसा कि आप लोगों ने देख लिया, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जाओ बनाओ टिकटॉक पर और वायरल हो जाओ। बाय।